पूछा किससे क्वेश्चन है सर? Tumour marker से क्वेश्चन पूछा है। किससे पूछा है? Tumour marker से क्वेश्चन पूछा है। सबसे फर्स्ट वन तो मैं ये आपको बताना चाहूंगा कि ये tumour marker होता क्या है सर, ठीक है। फिर हम लोग आते हैं tumor marker. What is tumor marker sir? Tumour marker होता है, tumour marker are the substance या molecules produce by the tissue और your body in the response of the cancer antigen. Tumor marker way molecules होते हैं या वे केमिकल्स सब्सटेंस होते हैं जो आपके टिश्यूज या आपकी बॉडी के सेल्स से के द्वारा प्रोड्यूस किया जाता है in the response of the cancer. आपकी बॉडी के किसी भी सेल में यदि कैंसर हुआ होगा तो आपके सेल्स या आपके टिश्यू जो है उसके रिस्पॉन्स में एक मॉलिक्यूल्स का प्रोडक्शन करते हैं और वो मॉलिक्यूल्स जो है वो tumour marker के नाम से जाना जाता है। मतलब अगर वो मॉलिक्यूल्स जैसे सी ए 15.3 ये एक मॉलिक्यूल है, अगर ये बॉडी में डिटेक्ट हो रहा है तो ये किसी न किसी जो है कैंसर के रिस्पॉन्स में जो है वो प्रोड्यूस हुआ होगा। तो किसी न किसी कैंसर के रिस्पॉन्स में प्रोड्यूस हुआ, मतलब लॉट ऑफ कैंसर के एंटीजन के बिहाफ में अलग अलग टाइप के जो marker हैं वो प्रोड्यूस होते हैं, अलग अलग टाइप के मॉलिक्यूल्स जो है प्रोड्यूस होते हैं और वे मॉलिक्यूल्स को हम लैबोरेटरी में डिटेक्ट करके ये बता, पता लगा पाते हैं कि इस बंदे को इस प्रकार का कैंसर हो सकता है, ठीक है। अब यहाँ सीए एक वर्ड आया है, सीए का क्या फुल फॉर्म होता है इसको आपको थोड़ा याद रखना जरूरी है। इसको बोलते हैं कार्बोहाइड्रेट एंटीजन। क्या बोला जाता है सर? कार्बोहाइड्रेट एंटीजन। अब जो वो tumour marker प्रोड्यूस हो रहा है via the cells, by the cells in the response of the cancer, वो कोई जरूरी नहीं है कि वो कार्बोहाइड्रेट एंटीजन ही हो। इट में भी प्रोटीन एंटीजन भी हो सकता है, कार्बोहाइड्रेट एंटीजन भी हो सकता है, लिपोप्रोटीन्स एंटीजन भी हो सकता है, मतलब वो कोई भी मॉलिक्यूल्स हो सकता है, किसी भी नेचर का हो सकता है। ये डिपेंड करता है कि वो किस कैंसर के रिस्पॉन्स में प्रोड्यूस हुआ। पहली बात तो ये हुआ। होप सो आपको समझ में आया होगा कि tumour marker क्या होता है और सीए क्या है, ठीक। अब सबसे इंपॉर्टेंट, इससे भी बड़ी इंपॉर्टेंट बात, अपने नोट्स में सारे चीज लिखना जो अभी मैं बताने जा रहा हूं। Tumour marker से क्वेश्चन हमेशा पूछा जाता है और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इनमें से आपको कम से कम 8 से 10 tumour marker आपको हमेशा याद होना चाहिए कि कौन सा tumour marker किस डिजीज, किस कैंसर के रिस्पॉन्स में प्रोड्यूस होता है और कौन, यानी कि कौन सा tumour marker जो है किस कैंसर को डिटेक्ट करने के लिए यूज किया जाता है। गॉट it sir? अब हम लोग उसी को जानते हैं। मैं कुछ ट्यूमर मार्कर्स के आपको नाम बताऊंगा और उनको आप लिखते जाना। <coughs> सबसे फर्स्ट वन आता है एएफपी। एएफपी का फुल फॉर्म होता है alpha fetoprotein. Alpha fetoprotein normally भी हमारे बॉडी में प्रोड्यूस होता है जब बेबी जो है कंसीव होता है, पहला। दूसरा, अगर लीवर की कोई एबनॉर्मलिटी चल रही है, इस कंडीशन में भी अल्फा फेटोप्रोटीन बहुत ज्यादा ह्यूज अमाउंट में प्रोड्यूस होता है। अल्फा फेटोप्रोटीन जो है अगर नॉर्मल इंडिविजुअल में प्रोड्यूस हो रहा है, it means it is a tumor marker, किसी न किसी कैंसर के रिस्पॉन्स में प्रोड्यूस हो रहा है, ठीक है। किस टाइप के कैंसर के रिस्पॉन्स में प्रोड्यूस होता है? जैसे liver cancer, ovarian cancer and germ cell tumour. Germ cell का मतलब है कि जर्मिनल सेल। जर्म सेल का मतलब क्या है sir? Germinal cells. Germinal cells वैसे सेल्स को हम बोलते हैं जो कि रिप्रोडक्टिव सेल्स को बनाने के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। जैसे जैसे कि ह्यूमन में टेस्टिस में जर्म टेस्टिस जो होते हैं जर्मिनल सेल से मिलकर बने हुए होते हैं, क्योंकि टेस्टिस के अंदर जो है वो स्पर्म का फॉर्मेशन होता है। वैसे ही ओवरी जो है वो जर्मिनल सेल से बन के बना मिलके बना हुआ था, क्योंकि वहां ओवा का फॉर्मेशन होता है। तो जर्मिनल सेल ट्यूमर यानी कि अल्फा फेटोप्रोटीन जो है, अल्फा फेटोप्रोटीन जो है वो आपको टेस्टिकुलर कैंसर यानी कि टेस्टिस का यदि कैंसर है तो उसमें भी प्रोड्यूस होगा, ठीक है। अल्फा फेटोप्रोटीन जो है अगर ओवरी का कैंसर होगा तो उसमें भी प्रोड्यूस होगा, और अल्फा फेटोप्रोटीन एएफपी जो है वो लीवर का कैंसर यदि होगा आपको, यदि आपको लीवर का कैंसर है आपकी बॉडी में, तब भी आपको अल्फा फेटोप्रोटीन जो है वो प्रोड्यूस होगा। कभी आपसे पूछे, लिखते चलो अपने नोट्स में कि एएफपी किन किन मार्कर में हो गया, तीन तो एटलीस्ट आप लिख लो, लीवर के लिए सर अल्फा फेटोप्रोटीन, ओवरी के लिए और टेस्टीज के लिए। इन तीनों के कैंसर के अगर ऑर्गन में कैंसर है तो उसके रिस्पॉन्स में एएफपी बहुत हाई अमाउंट में डिटेक्ट होगा ब्लड में, एज वेल एज <coughs> लैबोरेटरी में आप जब ऑब्जर्व करोगे तो ये काफी इंक्रीज अमाउंट में फाइंड आउट होगा। तो इससे आप इंडिकेट कर सकते हो इसको इन तीनों में से कोई कैंसर हो सकता है, ठीक है। डिटर्मिनेशन कैसे किया जाएगा? ब्लड सैंपल लेकर के किया जाएगा, ठीक। दूसरा tumor marker आता है जिसको हम लोग बोलते हैं beta human chronic chorionic gonadotropin hormone, short में बीटा एचसीजी बोला जाता है, beta human chorionic gonadotropin hormone. अब एक्चुअल में बीटा एचसीजी जो, आप देखो ऐसा कोई नहीं है कि ये जो मॉलिक्यूल्स है वो केवल कैंसर के रूप में ही, कैंसर के रिस्पॉन्स में ही केवल प्रोड्यूस होंगे, ये हमारे बॉडी के नॉर्मल फंक्शनलाइज में नॉर्मल भी प्रोड्यूस होते हैं, बट उसका जो सिनेरियो है वो डिफरेंट है। जैसे बीटा एचसीजी जब कोई भी बेबी कंसीव हो जाता है यूट्रस में तो वो बीटा एचसीजी उसके रिस्पॉन्स में भी प्रोड्यूस होता है, एक हार्मोन है जो कि यूरिन के थ्रू एक्सक्रीट होता है, और इसी हार्मोन को जो है हम प्रेगनेंसी को डिटेक्ट करने के लिए भी यूज करते हैं। जो यूपीटी यूरिन प्रेगनेंसी टेस्ट करते हैं उसमें यही हार्मोन यूजफुल होता है। But it's a normal thing in scenario of the pregnancy. But while किसी पेशेंट में प्रेगनेंसी नहीं है और बीटा एचसीजी बहुत हाई अमाउंट में डिटेक्ट हो रहा है, that means what? That means it कि it is the given a card, given a tumor marker, it is produced in the response of the cancer. अब ये दूसरे कंडीशन में जो है कैंसर के रिस्पॉन्स में प्रोड्यूस हुआ है। बीटा एचसीजी किस किस कैंसर में यूज किया जाता है सर, किस किस कैंसर में प्रोड्यूस होता है सर? ये मेनली जो है टेस्टिकुलर और ओवेरियन कैंसर, यानी टेस्टिस का अगर कैंसर हो तब भी बीटा एचसीजी प्रोड्यूस होगा, और ओवरी का कैंसर हो तब भी जो ये देखो ओवरी का कैंसर है इसमें भी जो है वो बीटा एचसीजी प्रोड्यूस होगा। दोनों कैंसर के रूप में बीटा एचसीजी प्रोड्यूस होगा। लिख लेना अपने नोट्स में।
एनालिसिस कैसे किया जाएगा? डिटर्मिनेशन यूरिन एंड ब्लड के थ्रू जो है इसको डिटरमाइन किया जाएगा। थर्ड वन जो कैंसर मार्कर आता है उसको हम लोग बोलते हैं बीटीए। बीटीए का मतलब क्या होता है? ब्लैडर ट्यूमर एंटीजन। बीटीए मतलब ब्लैडर ट्यूमर एंटीजन। अगर यूरिन के ब्लैडर से कहीं कोई कैंसर जनरेट हो रहा है, इस कंडीशन में बीटीए हाई अमाउंट में डिटेक्ट होगा। अब यूरिन के ब्लैडर से रिलेटेड है, इसका मतलब केवल कि यूरिन में ही, यूरिन के ब्लैडर में ही नहीं, किडनी में भी अगर कैंसर हो, यूरिन के ब्लैडर में हो, यूरेटर में हो, इन तीनों में कहीं भी अगर कैंसर होगा, कहां कहां सर? यूरिन के ब्लैडर कैंसर होगा, किडनी कैंसर होगा या यूरेटर कैंसर होगा, इन तीनों में कहीं भी अगर कैंसर डिटेक्ट होता है तो इस कंडीशन में जो है बीटीए आपको हाई फाइंड आउट होगा। अगर किसी पर्सन में बीटीए हाई फाइंड आउट हो रहा है, bladder tumour antigen, that means उसको कैंसर है। अब कभी क्वेश्चन पूछ सकता है आपसे कि BTA is a tumor marker which use for the diagnose of which organs cancer. BTA जो है tumour marker है, वो किस ऑर्गन के कैंसर को डायग्नोस करने के लिए यूज किया जाता है? तो आप याद रखना किडनी के लिए, यूरिन ब्लैडर के लिए, एज वेल एज यूरेटर के लिए। टेस्ट कैसे किया जाएगा सर? यूरिन से किया जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट वन जो आता है कैंसर मार्कर, उसे हम लोग बोलते हैं 15.3। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, 15.3 CA 15.3। क्वेश्चन भी तो हमारा CA 15.3 के लिए पूछा है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, लिख लेना। CA 15.3 जो यूज होता है वो ब्रेस्ट कैंसर के लिए यूज होता है। किसके लिए यूज होता है सर? ब्रेस्ट कैंसर के लिए यूज होता है। और किससे डिटेक्ट किया जाता है? ब्लड से। CA 15.3 जो है वो किसके लिए यूज किया जाता है सर? ब्रेस्ट कैंसर के लिए। गॉट इट? नोट करो CA 15.3 ये सबसे ज्यादा कॉमनेबल आस्केबल क्वेश्चन है और ब्रेस्ट कैंसर सबसे ज्यादा <clears throat> डायग्नोस भी होता है इंडिया में। तो ब्रेस्ट कैंसर के लिए CA 15.3 तो लॉक कर दो, याद कर लो एकदम, fix out. Next one and fifth one cardiac tumor marker है जिसको हम लोग बोलते हैं CEA, और CEA भी बहुत ज्यादा किया जाता है डायग्नोसिस में, यूज किया जाता है, जिसको हम लोग बोलते हैं कार्सिनो एम्ब्रियोनिक, कार्सिनो, कार्सिनो एम्ब्रियोनिक एंटीजन, शॉर्ट में बोलते हैं CEA, कार्सिनो एम्ब्रियोनिक एंटीजन। और कार्सिनो एम्ब्रियोनिक एंटीजन जो मेनली जो आपके एलिमेंट्री कैनाल है, एलिमेंट्री कैनाल कह ले, जैसे कि इसोफेगस है, स्टमक है, स्मॉल इंटेस्टाइन है, कोलोन है, जो डाइजेस्टिव ट्रैक्ट कहो, इनमें अगर कैंसर प्रोड्यूस हो रहा होगा तो इनके कैंसर के रिस्पॉन्स में जो है CEA एंटीजन प्रोड्यूस होता है। मेनली यहां पर मेंशन भी किया गया है कोलोरेक्टल कैंसर। कोलोरेक्टल कैंसर का मतलब कोलोन और रेक्टल का अगर कैंसर है, रेक्टम का कैंसर है। इसके अलावा पूरे एलिमेंट्री कैनाल CEA देखो आपको मैं बताता हूं, इसोफेगस में भी आपको CEA टेस्ट किया जाएगा, इसके अलावा अगर यूट्रस में है तब भी CEA टेस्ट किया जाएगा। लंग्स में भी अगर कैंसर होता है तब भी, इंटरनल ऑर्गन्स में और भी जैसे कि यूट्रस और लंग्स, इनमें भी अगर कैंसर है तब भी इसको टेस्ट किया जाएगा। ब्रेस्ट में भी टेस्ट किया जाता है, अगर लीवर का है तब भी टेस्ट किया जाएगा, है ना। थायरो <clears throat> थायराइड का है तब भी CEA को टेस्ट किया जाएगा। पैंक्रियाज का है तब भी, स्टमक का है तब भी CEA, कोलोन का है तो मेन तो कोलोन यानी कि इंटेस्टाइन वाले में तो किया ही जाएगा। इतने सारे ऑर्गन में अगर कैंसर है तो CEA हम लोग टेस्ट करते हैं। मतलब मोस्ट ऑफ अगर इंटरनल ऑर्गन की हम लोग बात करें, अगर उसमें कैंसर है कहीं पर भी तो CEA आपको हाई अमाउंट में फाइंड आउट होगा। और mostly it is usable for the colon cancer या एलिमेंट्री कैनाल कैंसर। आप लिख लो, नोट कर लो सर। होप तो समझ में आ रहा होगा। टेस्ट कैसे परफॉर्म करेंगे सर? ब्लड से करेंगे। देखिए मेरी जो भी क्लासेस होता है एमसीक्यूज के, मैं जल्दी भागने की कोशिश में नहीं रहता हूं। दो चार पांच दस मिनट में हमें फिनिश नहीं करना है, आराम से पढ़ेंगे, सारी जानकारी लेके पढ़ेंगे और वे जानकारी ही आपको इंपॉर्टेंट काम आएंगे कॉम्पिटिशन एग्जाम में, ठीक है। सिक्स नंबर का, का tumor marker है जिसको हम लोग बोलते हैं C A nineteen point nine. C A nineteen point nine again किसके लिए यूज किया जाता है सर? अगेन पैंक्रियाज के लिए, गॉल ब्लैडर के लिए, बाइल डक्ट के लिए या गैस्ट्रिक कैंसर के लिए जो है C A nineteen point nine use किया जाता है। इसमें गॉल ब्लैडर नहीं दिया, CA 19.9 आप लिख लो, ठीक है। मेनली पैंक्रियाज, गॉल ब्लैडर इसके लिए, ठीक। टेस्ट कैसे किया जाएगा? ब्लड से किया जाएगा। और लास्ट में आता है C A one twenty five. C A one twenty five का भी बहुत ही ज्यादा यूज है और बहुत ही ज्यादा इसको पूछा भी जाता है क्वेश्चन में। <clears throat> C A fifteen point three, C A twenty one twenty five और CEA, ये तीन तो इतने कॉमन है जो हमेशा टेस्ट परफॉर्म भी किए जाते हैं। C A one twenty five, carbohydrate antigen one twenty five again किसके लिए यूज किया जाता है सर? ओवेरियन कैंसर के लिए यूज किया जाता है स्पेसिफिकली ओवेरियन के लिए। अब कितने हो गए? दो तीन हो गए। एक तो हो गया अल्फा फेटोप्रोटीन, एक हो गया सी ए फिफ्टीन पॉइंट थ्री और एक हो गया C A one twenty five. Test कैसे किया जाएगा सर? ब्लड से किया जाएगा। ऑलराइट, क्लियर हो गया। एटलीस्ट इतने सारे जो है कैंसर मार्कर आप याद रखोगे और मेमोराइज रखोगे, ठीक। अब हम लोग आते हैं अपने क्वेश्चन पे। क्वेश्चन क्या कहता है कि C A fifteen point three marker is done for. C A fifteen point three किसके लिए यूज करते हैं सर जी? अभी जस्ट बताया कि सी ए फिफ्टीन पॉइंट थ्री या ट्वेंटी सेवन पॉइंट टू नाइन जो कम यूज होता है, दोनों जो है वो किसके लिए यूज होता है? ब्रेस्ट कैंसर के लिए। Now so that the correct answer of this question is the is the is the option number D. ये जो है वो है इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर। क्लियर हुआ सर? कोलोन कैंसर के लिए कौन यूज करते हैं सर? अभी जस्ट बताया आपको, CEA यूज किया जाता है कोलोन कैंसर के लिए सर। अभी जस्ट आपको बताया <coughs> कोलोन कैंसर के लिए CEA यूज किया जाता है।
नेक्स्ट वन आता है ओवेरियन कैंसर। ओवेरियन कैंसर के लिए दो तीन यूज किए जाते हैं, एक तो F P alpha fetoprotein, C A one twenty five भी यूज किया जाता है, अभी जस्ट बताया। लंग कैंसर के लिए कौन यूज किया जाता है सर? अभी जस्ट बताया हूं, इसके लिए भी CEA यूज किया जाता है। tumor marker याद रखना, दो चार बार ये रिवाइज करोगे याद हो जाएगा, बहुत बड़ा टफ वर्क नहीं है, है ना। क्लियर क्लियर।